हलोगोध मेस वेटाम। तॉप मेडिकल कॉलेघ में आज बात करें ऑप डैली के दूसरे दूसरी नबर पूप मेडिकल कॉलेघ के बारे है। बैसिकल यह UC MS है, युनिश्टी कॉलेज एफ मेडिकल साइंसे डैली का कॉलेज है, इसका आप सकता है? बेसिकली MAMC, IMS, VHU की फिलिंग होती है, वो साथ में लगबग होती है उसके बाद UC हमें साथ है टेली के कोलेजेस की प्रिफरेंस काफी अच्छी होती है, और अल इंडिया कोटा में तो अल इंडिया कोटा में इसका क्या रहे सकता है, ये भी बात करेंगे क्योंकि NMC भी लाया है, तो इसकी जो प्रियोर्टी होगी, वो काफी नीचे तक जाएगी क्या हो सकता है, इसके बारे में बात करेंगे उससे पहले दोस्तों, अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जिरू करेंगे, और वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब करना बिलकुल नहीं भूलें, तो चलिए, शुरू करते हैं वीडियो दोस्तों, UC MS के बारे में अगर में बात करूँ, इसकी जो सिट मैक्ट्रस है, वो कुछ इस तरह से इसमें जो सीटिया है वो अच्छी खासी होती है, अल इंडिया कोटा के लिए 15% सीटिया होती है, टोटल की और 85% सीटि स्टीट कोटा के अनेरेट के लिए जो दी यू कोटा के केंड़ेट्स होते हैं तो अगर मैं बात करूँ All India कोटा का एक्सक्राफ इस बाग क्या जा सकता है तो जनरल के लिए लगभाग इसका जो कटाफ जा सकता है 625-630 करीब जा सकता है OBC के लिए 622-625 SC के लिए 555-560 और ST केंड़ेट्स सकता है क्योंकि काफी कम जाएगा इस बार लास्ट आइम में तो बहुत ज़्यादा गया था UCMS का भी कट आफ चाहे वो All India कोटा हो यह स्टेट कोटा हो लेकिन इस बार काफी कम जाएगा बिकाउस आफ नमसी बिल UCMS डेली का 85% स्टेट कोटा में जो कट आफ जा सकता है जन्रेल के टेख लिए कि वो 600-605 यह 595 तक भी जा सकता है EWS का 575-580 OBC का 550-555 SC का 460-465 ST का 265-350 और Physically Handicapped का 175-180 इसमें CW के अनिडेट्स भी जाते हैं जिनका इसको काफी कम होता है CW के डेगरी के दोस्तों यह रहा Expected Cut-Off UCMS का That's all from my side Delight Sands of Square to work with Hanks Bye and take care